सभी भक्तजनों को सब प्रेम नमन। भक्तों, आज मैं आपके समक्ष महर्षि पतंजलि द्वारा रचित योग सूत्र ग्रंथ के विभूति पाद, जो कि तीसरा अध्याय है इसका, उसके बावनवें सूत्र की व्याख्या करने जा रहा हूं। यह सूत्र कह रहा है, क्षण तत्क्रमय हो संयमात विवेकजम ज्ञानम। अर्थात क्षण और इसके क्रमों में संयम करने से विवेक के द्वारा उत्पन्न ज्ञान होता है। अब यह जो सूत्र है ये काफी महत्वपूर्ण जटिल सूत्र है, जहां तक कि समय के सिद्धांत की बात है और उससे संबंधित जो ज्ञान है उससे संबंधित बात है। लेकिन जितना सरल भाषा में समझाया जा सकता है मैं कोशिश करूंगा समझाने की। देखिए, क्षण किसे कहते हैं? सामान्यतः लोग जो क्षण है, सबसे सूक्ष्म जो छोटी क्षण की सबसे समय की जो सबसे छोटी इकाई होती है उसे क्षण कहते हैं। ज्योतिष में एक क्षण का अर्थ होता है तीन निमेष। तीन निमेष में एक क्षण होता है और तीन निमेष अर्थात तीन मात्रा, और एक मात्रा का अर्थ होता है जो एक सबसे जो लघु वर्ण होता है उसका हम सबसे कम समय में जितना उच्चारण कर सकते हैं वह निमेष कहलाता है। तो क्षण काफी सूक्ष्म इकाई हो गई। यह तो ज्योतिष के हिसाब से हुआ।
लेकिन जो क्षण है, वह यहाँ पर, यानी योग की भाषा में क्षण क्या है? योग की भाषा में क्षण वह है जो अविभाज्य समय है। वह समय जिसे हम विभाजित नहीं कर सकते, यानी उससे छोटा सूक्ष्म समय संभव ही नहीं है। उसको क्षण यहाँ कहा गया। ज्योतिष में जो क्षण है तो उसको विभाजित कर सकते हैं। वह सबसे सूक्ष्म समय की इकाई नहीं है। हालाँकि उसका भी नाम क्षण ही है। उसको फिर जो है क्षण को और सूक्ष्म इकाइयों में बांटते हुए ज्योतिष में प्राण है, फिर उसको विभाजित करते हुए ये त्रस रेणु है, फिर अणु है, फिर परमाणु है, इस तरह से उसको ले गए हैं। लेकिन वहाँ जो कॉन्सेप्ट है परमाणु का, हालाँकि वह मेज़रमेंट तो नहीं है, लेकिन जो सिद्धांत है मेज़रमेंट का अर्थ हुआ कि एकदम वास्तव में सही जो समय की जाँच हो जाए, मैं उसकी बात कर रहा हूँ, तो वह तो नहीं है, लेकिन सिद्धांततः वे कहते हैं कि परमाणु वह क्षण है जिसको विभाजित नहीं किया सकता है। और द्रव्य में भी परमाणु वह छोटा द्रव्य है, किसी भी वस्तु का वह वह सबसे छोटी इकाई जिसे विभाजित नहीं किया जा सकता है, उसे परमाणु कहते हैं। <clears throat> वैशेषिक सिद्धांत में जो कन्नाद जी का है। तो यहाँ पर यह समझ लेने की बात है, ये भारत का जो विज्ञान है, ये बहुत ज़बरदस्त विज्ञान है। ये बताता है कि हम पदार्थ को विभाजित करके एक ऐसे स्थिति में पदार्थ की जो सबसे सूक्ष्मतम इकाई होती है, जिसको परमाणु कहा गया है, जिसके विभाजित नहीं किया सकता है, अविभाज्य है वह, क्योंकि इतना सूक्ष्म हो गया कि अविभाज्य है वो। अगर हम उसे विभाजित कर देते हैं तो फिर उसे परमाणु नहीं कहेंगे। उसी तरह से समय की जो सबसे छोटी इकाई है वह परमाणु है, यानी उससे छोटा विभाजित नहीं किया सकता।
और अगर हम भौतिक विज्ञान के हिसाब से देखते हैं तो आज का जो भौतिक विज्ञान है, वह जो है, वह सबसे छोटी इकाई जो बताता है, उसको वह प्लैंक टाइम कहता है। प्लैंक टाइम सबसे छोटी इकाई है समय की। Ten to the power minus forty four second है। एक सेकेंड का ten to the power minus forty four times, यानी दशमलव के बाद आप चौवालीस ज़ीरो लिखेंगे और एक लिखेंगे तो वह एक सेकंड का उतना उतना सेकंड होगा वो। लेकिन जो मेज़रमेंट की बात है कि जहाँ तक समय हम मेजर कर पाए हैं विज्ञान के लिहाज से, तो विज्ञान के लिहाज से समय का मेज़रमेंट जो हम लोगों ने अब तक किया है, जो अब ये पहले प्लैंक टाइम का ही समझ लीजिए कि जो सब जो प्लैंक लेंथ है उसको प्रकाश की जो गति है उससे विभाजित करते हैं, तो वह हमें निकलता है। प्रकाश की गति अधिकतम होती है एक लाख छियासी मील और समथिंग सेकंड प्रति सेकंड है। लेकिन वो जो हम मेज़रमेंट कर पाए हैं तो वह यह है कि एक जो फोटोन है वह एक हाइड्रोजन मॉलिक्यूल को पार करने में जितना समय लगता है उस समय को वैज्ञानिकों ने खोजा है। अभी तक का जो मेज़रमेंट है वो जेप्टो सेकंड उसको कहते हैं। यह ten to the power minus twenty है। एक सेकंड का अगर हम बीस शून्य से विभाजित कर देते हैं एक करके, एक लिख करके, यानी दशमलव के बाद बीस शून्य दे करके एक अगर आप लिखते हैं तो उतना सेकंड है, सेकंड का उतना सूक्ष्म हिस्सा है वह, जिसको कि जेप्टो सेकंड कहते हैं। तो यह जो जेप्टो सेकंड है, अब इस जेप्टो सेकंड का ही जो है अब तक हम लोग मेज़रमेंट कर पाए हैं, विज्ञान विज्ञान ने किया है। हालाँकि थियोरेटिकली सैद्धांतिक रूप से यह जो है प्लैंक टाइम जो है सबसे छोटी इकाई माना है। माना है कि इस, इससे इसमें यहाँ आकर के मेज़रमेंट करना बहुत मुश्किल है। लेकिन जो योग का सिद्धांत है, जो भारत के ऋषि मुनियों ने जो समय को सबसे सूक्ष्म माना है, वह क्षण को माना है।
और यहाँ कहा है कि क्षण का क्रम, यहाँ देखिए यहाँ क्षण का क्रम बताया है। तो क्रम का अर्थ हो गया कि अब इसके पहले का जो क्षण था, यानी इसके अब जो हुआ, माने अब इसके पहले की जो घटना थी उसके बाद अब की घटना, इन दोनों के मध्य का जो अंतराल है वह, लेकिन यह हम लोग जब भी मेजरमेंट करेंगे तो इसके पहले क्या था अब क्या है, इस हिसाब से पहले घटनाक्रम क्या था, क्योंकि समय का वो तो घटनाक्रम से आंकते हैं, तो पहले की घटना क्या था, अब की घटना क्या है, इस हिसाब से हम लोग मेजरमेंट करते हैं। तो हम लोग समय को निकालते हैं, जो भी हम लोग समय निकाले हैं, मिली सेकेंड, जेप्टो सेकेंड, या जो भी मिनट, घंटा, सप्ताह, महीना, जो जो हम लोग समय बना रहे हैं, या प्लैंक का ही मान लें टाइम, सबसे सूक्ष्म समय मान लेते हैं। लेकिन यहाँ पर फिर भी तो उस, उसके एक वो इकाई तो है, ten to the power minus forty four है, लेकिन है तो सही। और प्रकाश की गति को सबसे हिसाब से मांग करके ये चल रहे हैं, उसके हिसाब से निकाले। लेकिन योग का विज्ञान यह नहीं कहता। योग का विज्ञान कहता है कि क्षण वह समय है जिसको, जिससे सूक्ष्म और समय हो, हो नहीं सकता, जिसका विभाजन ही नहीं हो सकता, वह स्थिति। और जब विभाजन नहीं हो सकता है जिस समय का, इसका मतलब क्या है? इसका मतलब है कि वह क्षण ही वास्तविक क्षण है। वह काल की जो इकाई है वह वास्तविक इकाई है, और वह कौन सी है? वह वर्तमान है। और जब वह वर्तमान है तो इसके पहले का क्षण और इसके बाद का क्षण हम फिर नहीं कर सकते। क्षण जो है एक समय में दो क्षण नहीं हो सकता, और क्षणों का क्रम भी नहीं हो सकता, क्योंकि क्षणों का जो क्रम है, समाहार है, अगर हम उसको देखते हैं तो वह एक साथ संभव नहीं है। तो हमारे बुद्धि जो है एक क्या करती है कि सिर्फ जो है स्मृति के हिसाब से ही उसको क्षण का कुछ आभास होता है। स्मृति के हिसाब से ही और अपने बुद्धि विवेक से ही हम एक अनुमान जैसा लगा लेते हैं कि ये समय ऐसे बीत गया। यानी समय का जो बोध होता है वह बुद्धिजन्य है। बिना बुद्धि के, बिना बिना ऑब्जर्वेशन के, इसको आइंस्टीन भी मानते थे कि यहाँ समय जो है ऑब्जर्वेशन की बात है। किसी भी वस्तु की जितनी स्पीड होती है, गति होगी, उसके हिसाब से जो है समय होगा। जिन वस्तुओं की तुलना हम करते हैं तो हमारा समय अलग अलग हो जाता है। अगर हम हवाई जहाज से चल रहे हैं तो हमारे समय का अलग हो जाएगा, अगर हम रॉकेट से चल रहे हैं तो अलग हो जाएगा, अगर हम अपने को माने कि हम प्रकाश की तरंगों से चल रहे हैं तो हमारा समय का अलग हो जाएगा।
तो समय का कैलकुलेशन सापेक्षिक होता है, वहाँ विकल्प के आधार पर होता है। लेकिन वास्तव में जो क्षण है, वह क्या है? वह सिर्फ़ सिर्फ़ वर्तमान है। और अतीत और भविष्य जो है, ये इसके परिणाम तो है। तो अतीत और भविष्य मात्र इसके परिणाम हैं, जिसका कि हम एक अनुमान लगाते हैं बस, क्योंकि वो वास्तविकता में नहीं रहता है। वह क्या होता है कि वह एक कॉन्सेप्चुअल होता है, फैक्चुअल नहीं होता है। वह तत्व नहीं होता है तो उसको काल तत्व नहीं कह सकते। काल तत्व वह है जिसका कि विभाजन नहीं हो सकता। वास्तव में काल तत्व है और उसी की प्रेरणा से यहाँ सब कुछ वो होता है। तो यहाँ आप देखेंगे कि द्रव्य को भी, किसी पदार्थ को भी, वस्तु का भी जो सूक्ष्मतम विभाजन करते हैं, वो परमाणु में कर देते हैं। समय का भी सूक्ष्म विभाजन करते हैं तो वह परमाणु में कर देते हैं। और इस तरह से हम अगर आकाश तत्व का भी विभाजन करते हैं, यानी स्पेस का भी एक एक से दूसरे बीच की जो दूरी है, जिसको कि आकाश समझ लीजिए आप, आकाश तत्व तो एक से दूसरे सब की जो दूरी है, इस दूरी को भी अगर हम सिमटाना चाहें कि सबसे कम से कम दूरी क्या होगी? कम से कम दूरी हम आंकते हैं, जैसे दूरी को हम मान मीटर में आंक रहे हैं, मीटर को फिर सेंटीमीटर, मिलीमीटर, इस तरह करते गए, उसके बीच की जो सबसे सूक्ष्म जो दूरी हो सकती है, उसको साइंटिस्ट सब जो है यहाँ प्लैंक लेंथ कहते हैं, सबसे सूक्ष्म इकाई। लेकिन यहाँ पर क्या कहा जाता है, भारत का जो विज्ञान है वो कहता है कि वो सबसे सूक्ष्म इकाई तो वह हो गई ना कि जिसमें कि वह परमाणु हो जाए, यानी द्रव्य भी परमाणु, समय भी परमाणु और दूरी भी परमाणु। इसका मतलब है कि इन तीनों की एकता हो गई। तो यहाँ पर यह जो है, ये तीनों की जो एकता है, ये सिंगुलरिटी है, इसी को सिंगुलरिटी कहते हैं। तो सिंगुलरिटी का जो कॉन्सेप्ट है यह सनातन धर्म में पहले से है। आज विज्ञान ने सिंगुलरिटी का कॉन्सेप्ट दिया है, जहां कहते हैं कि टाइम जीरो, स्पेस जीरो और पदार्थ जीरो, ऐसा ये साइंटिस्ट कहते हैं। लेकिन यह सिंगुलरिटी नहीं है। भारत का जो सिंगुलरिटी है तो वह जो है वह जीरो नहीं कहता है। भारत क्या कहता है, क्योंकि जीरो संभव ही नहीं है, तत्व जो है वो शून्य कभी नहीं होगा। भारत यह कहता है कि हम तत्व को सूक्ष्म से सूक्ष्म भी करेंगे तो उसको शून्य नहीं कर पाएंगे, वो अविभाज्य स्थिति तक पहुंच जाएगा, सूक्ष्मतम तक पहुंच जाएगा, लेकिन शून्य कभी नहीं होगा। इसलिए वह अव्यक्त हो जाता है।
वह ज़ीरो नहीं हो सकता, लेकिन वह इतना सूक्ष्म हो जाएगा कि उसको हम ज़ीरो नहीं कहेंगे। वह क्या है? अप्रोक्सीमेट। उसको दो टर्म में हम परिभाषा में कहेंगे। एक, वो अप्रोक्सीमेट ज़ीरो हो जाएगा करीब करीब। दूसरा, वह जो इनफाइनाइट हो जाएगा। अप्रोक्सीमेट ज़ीरो इनफाइनाइट, ज़ीरो नहीं होगा कभी भी नहीं, तो उसको इनफाइनाइट ही कहा जाता है। हम उसको या इनडिटर्मिनेट कर सकते हैं, इसको डिटरमाइन ही नहीं कर सकते, इतना सूक्ष्म हो गया इसको डिटरमाइन ही नहीं किया सकता है। तो वहां पर उस, उसकी इतनी सूक्ष्मता हो जाती है, वह अनंत ही कहलाता है। तो अविभाज्य कहा गया है। तो यह क्षण अविभाज्य है और क्षण के जो क्रम है वह बुद्धिजन्य है। क्षण के क्रम बुद्धिजन्य। तो यही कहते हैं कि उनमें संयम करने से अगर उसमें हम अपने ध्यान को लगाते हैं, उसमें धारणा लगाते हैं, समाधि अगर लगाते हैं, तो क्या कहते हैं कि विवेकजम ज्ञानम। तो कहते हैं कि विवेक से उत्पन्न ज्ञान होगा, वह ज्ञान होगा। ज्ञान यही है। तो यहाँ पर किस तरह से ज्ञान उत्पन्न होता है उसका जो है इन्होंने प्रैक्टिकल एस्पेक्ट रखा है, यहाँ पर व्यावहारिक सिद्धांत रखा है, तथ्य रखा है और व्यावहारिक प्रस्तुति किया है कि वहां से जो उत्पन्न होगा वह जो है ज्ञान कहलाता है। तो हम हर वस्तुओं का फिर इस तरह से ज्ञान कर सकते हैं। अगर हमारी बुद्धि इतनी सूक्ष्म हो जाए, हमारा विवेक इतना सूक्ष्म हो जाए, हमारी प्रज्ञा इतनी सूक्ष्म हो जाए कि हम उस सूक्ष्म जो क्षण है, जो अविभाज्य क्षण है, उसको जान जाए, तो हम उस अविभाज्य क्षण को जो कि द्रव्य के रूप में परमाणु कहलाता है, लेकिन ज्योतिष भी यह कह रहा है, ज्योतिष भी कह रहा है, क्या कह रहा है कि वो परमाणु तक जाएगा। तो ज्योतिष भी उसको परमाणु तक लिबा जा रहा है, वेद लिबा जा रहा है परमाणु तक। वेद की आंख ज्योतिष है, वेद ले जा रहा है परमाणु तक। द्रव्य के अर्थ में भी परमाणु तक ले जा रहा है जहां अविभाज्य है। हम लोग भौतिक विज्ञान में जो परमाणु काला पढ़ते हैं वह परमाणु नहीं, यहां याद रखें, यहां जो परमाणु कहा गया है वह अविभाज्य है, लेकिन भौतिक विज्ञान में जो परमाणु पढ़ाया जा रहा है वह अविभाज्य नहीं है, उसका भी तो विभाजन हो जाएगा। जब तक वह अविभाज्य स्थिति नहीं हो जाए तब तक उसे परमाणु नहीं कहेंगे। और अविभाज्य स्थिति वह तभी होगी जब तक कि वह, जब तक हम उसे डिटेक्ट करते हैं तब तक वह अविभाज्य नहीं है। क्योंकि डिटेक्ट करने का मतलब है कि उसकी बाउंड्री है, सीमा है, परिधि है। जो परिधि है, सेपरेशन है, इसका मतलब अलगाव है, इसका मतलब विभाजन होगा। उसे हम डिटेक्ट भी नहीं कर सकते क्योंकि इतना सूक्ष्म हो चुका है, तो वह एक तरह से इन्फाइनाइट है। तो परमाणु वह है जो अविभाज्य है, अविभाज्य है, इसलिए वह इन्फाइनाइट है। और उसी तरह से टाइम भी, क्षण जो है वह अविभाज्य है, वह परमाणु है, वह इन्फाइनाइट है।
तो ज्योतिष का जो परमाणु है, समय के हिसाब से वही इसका जो है योग का क्षण है। और जो दूरी की बात है कि दूरी कितनी होगी तो दूरी सूक्ष्म से सूक्ष्म होती जाएगी। दूरी को गणने के लिए, उसकी गणना करने के लिए ज्योतिष ने भी सिद्धांत निकाले हैं। ज्योतिष यह मानता है कि वास्तव में जो दूरी होती है, हम दूरी को मिलीमीटर और सेंटीमीटर में गणना छोड़ दें। हम क्या करें कि उसको जो है ज्योमेट्री से कैलकुलेशन यहाँ किया गया है दूरी का। यह माना गया है कि अधिकतम दूरी जो है वह अप्रोक्सीमेट 360 डिग्री पर होगा। वह जब 360 डिग्री है, जब पुनः वह चक्र पर आ जाता है तो इसका मतलब वहाँ पर वो पूर्ण हो गया। यानी यह जो स्पेस है, यहाँ से स्पेस यहाँ तक आ गया। अब इसे आप एंगल से निकालते चले जाएँ, आप दूरी कितने भी निकाल सकते हैं। लेकिन वास्तव में जो एंगल होगा वहाँ से तो वह एंगल तो उतना ही होगा, दूरी भले आप कितनी भी करते हैं। तो यदि एंगल ऐसा हो जाए, आप देखते हैं कि वृत्त में 360 होता है तो उसका जो सब, अब वहाँ से जब 360 एंगल है तो उसका सबसे सूक्ष्म एंगल जहाँ से वो अलग होता है, वहीं से तो उसकी दूरी बननी शुरू होती है। तो वह कितना होगा, वह उस, उसका लेंथ क्या होगा, उसका एंगल क्या होगा, तो उसी को ज्योतिष शास्त्र में धीरे धीरे उसमें भी परमाणु तक ही ले गए। जैसे एक डिग्री अंश है तो कुल जो है 24 घंटा जो होता है 24 घंटा में इसको मानते हैं 360 डिग्री। अब उसी को फिर उन्होंने विभाजित किया है 12 राशियों में, और 12 राशियों में विभाजित करके एक राशि का 30 डिग्री अंश आ गया है। तो 30 डिग्री अंश आ गया एक राशि का। अब यानी यह जो 30 डिग्री है तो 360 डिग्री में 24 घंटा हो गया, दिन और रात पूरा कर लेते हैं। तो उस हिसाब से फिर कैलकुलेशन कर लेंगे हम लोग, एक डिग्री में कितना है, फिर उसी को फिर एक अंश को बराबर साठ कला मान लिए हैं एक अंश में, फिर साठ कला को साठ, एक कला में साठ विकला मान लिए हैं, फिर एक विकला में साठ प्रति विकला मान लिए हैं। इस तरह से प्रति प्रति लगाते हुए फिर वे अंत में, हालाँकि वो ऐसे कैलकुलेशन तो संभव नहीं है प्रैक्टिकली, लेकिन थियोरेटिकली, क्योंकि उतने इंस्ट्रूमेंट नहीं है, उतना वो संभव ही नहीं है, तो थियोरेटिकली वे प्रतिविकला तक ही वहाँ पर वो मतलब प्रैक्टिकली वहाँ तक जा पाए हैं। उसके बाद कहते हैं कि इसका ये जो है धीरे धीरे फिर चला जाता है कहाँ, तो परमाणु में चला जाएगा। यानी वहाँ जो आकाश तत्व है वह वैसा ही हो जाएगा जैसा कि ये भौतिक द्रव्य का जो तत्व था परमाणु, वह तो भौतिक द्रव्य का तत्व हो जाएगा वही, आकाश तत्व भी वही हो गया और समय भी वही हो गया। यानी टाइम जो है, स्पेस, टाइम और मैटर, ये तीनों जो है एक जगह पर आ गए, सिंगुलरिटी हो गई। यही जो है ये सिंगुलरिटी है, ये बहुत बड़ी बात है और यह जो है भारत के विज्ञान में संभव है। और यहाँ पर जो योग में पतंजलि जी ने कहा है, इस चीज़ को हमको समझ लेना है। तो यहाँ पर जो कहा है कि जब भी हमको क्रम का उसको कुछ पता चलता है तो वहीं पर विवेक उत्पन्न होता है। यानी जब भी कोई घटना घटेगी तो अगर हम उसे नोटिस करते हैं तो इसका मतलब है कि वह विवेक में, बुद्धि में आ गया, वो वास्तव में काल में नहीं रहा, वास्तव में क्षण में नहीं रहा। हम काल तत्व को नहीं देखे बल्कि हम समय को देखे। काल तत्व को देखना और कालखंड को देखना अलग अलग है। तो हम कालखंड को देख रहे हैं, काल तत्व को नहीं देख पा रहे। काल तत्व को जो है हम कह नहीं सकते कि अब यह काल तत्व रहा, क्योंकि वैसे जैसे ही वहाँ हम पहुँचते हैं तो हमारे विवेक बुद्धि वहाँ फिर नहीं रह जाएगी। वहाँ पर हम जो है हम भी वही हो जाएँगे जो वह है। और वैसी ही अवस्था को केवल अवस्था कहता है, यानी केवलपन है वहाँ पर। जैसे पदार्थ हो गया, वहीं पर टाइम भी हो गया और वहीं पर जो है स्पेस भी हो गया, और वहीं पर जो है हमारा माइंड जब जाता है, फोकस हो जाएगा तो हमारा माइंड भी वही हो जाएगा, हमारी चेतन सत्ता भी वहीं चली जाएगी, वो उतना वही हो जाएगी, उसको विभाजित नहीं कहता। और वैसी स्थिति में ही उसको कहा जाता है परम ज्ञान। वहाँ अविभाज्य तत्व है, ज्ञान, ज्ञेय, ज्ञाता, इन तीनों की त्रिपुटी वहाँ पर एक हो जाएगी। तो उस अर्थ में ही यहाँ पर कहा गया है कि जब हम समाधि करते हैं, यानी हमारी जब चेतना वहाँ जाती है, तो उस अर्थ में भी वहाँ पर वह परमाणु जो है वह हमारी चेतना भी जाकर के वहाँ पर वही हो जाएगी।
तो ये स्पेस हो गया परमाणु, द्रव्य भी परमाणु हो गया, समय भी परमाणु हो गया, और जो हमारी चेतना है वह भी वहाँ परमाणु हो गई। तो ये चारों की जो स्थिति आती है तो वहाँ केवल अवस्था आ जाती है, और उस केवल अवस्था को ही जो है परब्रह्म परमेश्वर कहते हैं, वहाँ पर वो उसका बोध हो जाता है। तो इसलिए वास्तव में जो पदार्थ है वह भी वह चेतना ही है, वह लेकिन वह अविभाज्य पदार्थ। तो जब अविभाज्य स्थिति होती है तो उसको पदार्थ नहीं कहते हैं। अविभाज्य पदार्थ की अविभाज्य स्थिति वास्तव में चेतना है। इस चीज को आप समझ लें। तो उसी को वहाँ आत्म तत्व कहा गया है। अविभाज्य पदार्थ जो है चेतना है, वही आत्मा है। इस तरह से इनकी एकता होती है और यह जो है ज्ञान कहलाता है। यह हालाँकि काफ़ी यह जटिल विषय था, लेकिन उम्मीद है मैंने आपको समझा दिया है जितना सरल शब्दों में समझाया जा सकता था। हो सकता है किसी के लिए बहुत कठिन भी हो, लेकिन चूँकि यह विषय भी कठिन है तो इसकी व्याख्या भी कठिन ही होगी। <laughs> तो आज इतना ही। ओम।